नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पे आपको General Awareness और बाकी अदर सब्जेक्ट है उसको धीरे-धीरे कंप्लीट किया जाएगा। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस रखें ताकि आपको हर अपडेट जो है मिलती रहे। फिलहाल आप लोग देख रहे हैं HAL में जो रिक्रूटमेंट निकली है डिजाइन ट्रेनिंग और मैनेजमेंट ट्रेनिंग का, उसका General Awareness के जो टॉप 1000 क्वेश्चन का जो सीरीज चल रहा है उसका उनचासवां लेक्चर है, फोर्टी नाइन्थ लेक्चर है। तो एक कदम दूर है 50 लगाने से। तो आप लोग अगर इस सीरीज को एंजॉय कर रहे हैं तो लाइक कर दीजिएगा। और देखिए पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा, यहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर पीडीएफ आपको आंसर के साथ आपको मिल जाएगी। अब देखिए 676 नंबर आपके सामने क्वेश्चन है कि which of the following is the apex banking institutions of India that regulate the monetary policy. तो देखिए मॉनेटरी पॉलिसी जो है आरबीआई कंट्रोल करती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा A, Reserve Bank of India. देखिए मॉनेटरी पॉलिसी जो डील करती है करेंसी से, मनी से, इंटरेस्ट रेट से, जबकि एक फिस्कल पॉलिसी होती है जो कि गवर्नमेंट डील करती है with the taxation and spending by the centre. तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि अगर फिस्कल पॉलिसी की बात करते हैं तो गवर्नमेंट इसमें डील करती है, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जबकि मॉनेटरी पॉलिसी की बात करते हैं तो उसमें डील करती है RBI, Reserve Bank of India. और सेंटर जो इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए टारगेट दिया है आरबीआई को फोर प्लस माइनस टू परसेंट। तो इस तरह से इतना महंगाई यानी कि 2 से 6% से ज़्यादा महंगाई नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। और आरबीआई को बनाया गया था आरबीआई एक्ट 1934 के अनुसार, आरबीआई एक्ट 1934 के अनुसार, और आरबीआई का नेशनलाइजेशन किया गया था 1949 में, 1949 में। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। क्वेश्चन है कि identify the correct, correctly match pair of the founder and the social या सोशियो रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेड। यानी कि आपको देखिए यहाँ पर ध्यान रखना है कि करेक्टली मैच्ड पूछा जा रहा है। तो देखिए रामकृष्ण परमहंस ने रामकृष्ण मिशन, तो देखिए option number A, option number D, दो में रामकृष्ण मिशन है और दोनों का यहाँ पर जो फाउंडर है वो अलग-अलग दिया है, यानी कि रामकृष्ण परमहंस या फिर स्वामी विवेकानंद, तो दोनों में से कोई एक ही होगा। तो दोनों में से तो दोनों नहीं होने वाला है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर होगा स्वामी विवेकानंद के द्वारा रामकृष्ण मिशन को फाउंड किया गया था। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी होगा। तो D is the correct answer for this question. और देखिए यहाँ पर आर्य समाज, तो आर्य समाज का जो फाउंडर थे वो थे दया राम सरस्वती। तो दोनों बेसिकली इंटरचेंज कर दिया गया है, आर्य समाज का दयानंद सरस्वती और ब्रह्म समाज का राजा राम मोहन राय। तो इस तरह से देखिए तीन मैंने आपको जो सोशियो रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन है उसके बारे में बताया कि रामकृष्ण मिशन को स्वामी विवेकानंद ने यहाँ पर फाउंड किए थे, ब्रह्म समाज के राजा राम मोहन राय और आर्य समाज का दयानंद सरस्वती।
क्वेश्चन आपके सामने है कि name the film maker who made the Hindi film Chhapaak based on the story of an acid attack victim. तो एसिड अटैक जो सर्वाइवर है वो ये आप देख रहे हैं लक्ष्मी अग्रवाल की भूमिका दीपिका पादुकोण ने निभाई थी। तो देखिए जो बेस्ट स्टोरी है वो लक्ष्मी अग्रवाल जो एसिड अटैक की विक्टिम है तो उनके ऊपर फिल्म बनी है छपाक और जो फिल्म मेकर हैं वो हैं मेघना गुलजार। तो मेघना गुलजार के द्वारा इस फिल्म को बनाया गया है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि छपाक को बनाने वाले जो फिल्म मेकर हैं वो हैं मेघना गुलजार और इसमें जो लीड रोल थी दीपिका पादुकोण और जो बेस्ट है स्टोरी वो है लक्ष्मी अग्रवाल के ऊपर। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। और देखिए ये फिल्म जो है 2020 में 10 जनवरी को रिलीज हुई थी। अब देखिए क्वेश्चन है कि identify the incorrect statement about the public distribution system. तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जिसको शॉर्ट में पीडीएस बोलते हैं, उसमें देखिए यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपसे पूछा जा रहा है। तो पहला ऑप्शन है कि PDS has been abandoned in the country since 2007। तो गलत है दोस्तों, अबंडन नहीं किया गया है क्योंकि लॉकडाउन में इसके द्वारा ही यहाँ पर भोजन प्रोवाइड करवाया गया है, फूड जो है प्रोवाइड करवाया गया है, फूड ग्रेन्स। तो ये अबंडन नहीं है, तो यही जो है इनकरेक्ट है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए होगा। और बाकी ऑप्शन को भी देख लीजिए क्योंकि अदर एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि from 1997 PDS become TPDS for the targeted consumer. जी हाँ, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बन गया 1997 से। और those living below poverty line get food grains at the subsidised prices, बिल्कुल सही है। और PDS was envisaged in 1967 as a price support programme to help consumer. जी हाँ दोस्तों, इसको परिकल्पना यानी कि लाया गया था 1967 में, जबकि 1997 में ये बन गया टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और 1967 में इसको एज ए प्राइस सपोर्ट लाया गया था प्रोग्राम टू हेल्प कंज्यूमर्स। अब देखिए इसके बारे में और जानिए कि इसको यहाँ पर आपको फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो कि गवर्नमेंट ओन कॉर्पोरेशन है, procure and maintain the public distribution system, यानी कि इसका जो प्रोक्योरमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन का जो काम दिया गया है वो दिया गया है एफसीआई को, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को। तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को जान लीजिए एक स्टेटरी बॉडी है जिसको यहाँ पर 1965 में फॉर्मेशन किया गया था, 1965 में, और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। और इसके देखिए आपको पांच जोनल ऑफिस है, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट है कि इसके चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है एफसीआई के, तो आतिश चंद्र हैं। Atish Chandra is the current managing director and the chairman of the FCI. और इस तरह से ध्यान रखना है। और ये आपको आती है कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत, ministry of consumer affairs, food and the public distribution. क्या आप इसके मंत्री बता सकते हैं? तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए ministry of consumer affair, food and the public distribution के मंत्री कौन है।
क्वेश्चन है कि to scale Mount Everest mountaineers need to go. तो माउंट एवरेस्ट की अगर चढ़ाई करनी है तो माउंटेनियर्स जो होते हैं, पर्वतारोही जो होते हैं, उनको किस देश में जाना पड़ेगा? जाना पड़ेगा नेपाल में। नेपाल के द्वारा ही जो है यहाँ पर चढ़ाई की जाती है, नेपाल के रास्ते कह सकते हैं। और दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट की चोटी। तो इस तरह से ध्यान रख सकते हैं, इसको नेपाल में सागर माथा के नाम से जानते हैं। और देखिए नेपाल और चीन के द्वारा माउंट एवरेस्ट की न्यू हाइट मापी गई है, जिसमें कि पॉइंट एट सिक्स मीटर जो है हाइट बढ़ चुकी है। तो यानी कि कुल हाइट अब हो चुकी है अट्ठासी सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना। और दो देश कौन कौन से इनको मापा है हाइट को, तो नेपाल और चाइना। क्वेश्चन है कि who is the head of the government of a state in India. तो यानी पूछा रहा है कि जो हेड ऑफ गवर्नमेंट कौन होते हैं स्टेट में, तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी गवर्नर। तो गवर्नर इसका करेक्ट आंसर होगा। और इसी तरह से इंडिया में पूछा जाएगा कि head of the government of India तो कौन होंगे, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो गवर्नर, अब देखिए गवर्नर को यहाँ पर कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, तो गवर्नर को अपॉइंट करते हैं by the president of India, और इसके बारे में जिक्र है अंडर आर्टिकल 157 एंड 158 में। तो यानी 157 और 158 में मेंशन है कि constitution of India specify eligibility requirement for the post of the governor. और गवर्नर बनने के लिए वो इंडिया का सिटीजन होना जरूरी है और 35 इयर्स कम से कम होना जरूरी है, और not be the member of the either house of the parliament और house of the state legislature, not hold any office of the profit, not be the resident of the same state in tradition not mention in the constitution. तो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, लेकिन जिस स्टेट के गवर्नर बनेंगे उस स्टेट का नहीं होना चाहिए। और गवर्नर जो होते हैं एक या एक से अधिक राज्य का यहाँ पर गवर्नर एक हो सकते हैं। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है कि Sankranti the harvest festival is celebrated in the month of the Magh of the Hindu calendar and is known by the different names in the different part of the India, what is called in Gujarat. यानी कि गुजरात में क्या बोला जाता है, जैसे कि मकर संक्रांति इसको बोला जाता है। नॉर्थ इंडिया में 14 जनवरी के दिन इसको सेलिब्रेट करते हैं और उसे एक दिन पहले 13 जनवरी को लोहड़ी के रूप में पंजाब में सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन आपसे पूछा जा रहा है कि गुजरात में उसको किस नाम से जानते हैं, जो हार्वेस्ट, हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है, जो कि हिंदी के माघ महीने में सेलिब्रेट किया जाता है। तो उत्तरायण इसका करेक्ट आंसर होगा, D Uttarayan is the correct answer for this question. अब देखिए जो मघी है वो रीजनल नेम है जो मकर संक्रांति का, जैसे कि पंजाब, हिमाचल प्रदेश, बिहार और नेपाल में इसका अलग अलग नाम है मघी भाषा में। और देखिए पन्ना संक्रांति जो है वो उसको महाविषुवा संक्रांति के नाम से भी जानते हैं। Traditional new year day festival of Orissa. तो उड़ीसा में महा पन्ना संक्रांति के नाम से जानते हैं, जिसको महाविषुवा संक्रांति के नाम से भी जानते हैं। तो इस तरह से आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी जरूर याद रखनी चाहिए।
क्वेश्चन है कि first education minister of independent India was, यानी कि फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर पूछा जा रहा है और इन्हीं के जन्म दिवस पे जो है नेशनल एजुकेशन डे मनाया जाता है। तो वो है पर्सनालिटी अबुल कलाम आज़ाद। तो करेक्ट आंसर है बी अबुल कलाम आज़ाद। तो जो 2008 से इस डे को मनाया जा रहा है नेशनल एजुकेशन डे नवंबर 11 को। तो 11 नवंबर को नेशनल एजुकेशन डे मनाया जाता है क्योंकि ये बर्थडे है, बर्थ एनिवर्सरी है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का, जो कि इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर रहे हैं। अब देखिए जो 1947 का फर्स्ट कैबिनेट है उसके आधार पर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। मैं आपको सभी यहाँ पर बता देता हूँ, आप लोग एक अपने सेपरेट जो है नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिएगा ताकि आप इसको रिवाइज भी कर सकते हैं। अब देखिए एक एक करके आपको मैं बताता हूँ। तो देखिए प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, इनमें इन्होंने अपना जो और संभाला थे जो मिनिस्ट्री है, ministry of external affair and Commonwealth relation और मिनिस्टर ऑफ साइंटिफिक रिसर्च, तो इसके मंत्री थे जवाहरलाल नेहरू। तो इस तरह से देख सकते हैं। उसका डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे। और देखिए minister of home affair and state थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल सैंतालीस से लेकर पचास तक और उसके बाद चक्रवर्ती राजगोपालाचारी पचास से लेकर इक्यावन तक, उसके बाद कैलाशनाथ काटजू तो उन्नीस सौ इक्यावन से। तो देखिए फर्स्ट होम मिनिस्टर थे Sardar Vallabh Bhai Patel, first deputy prime minister थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। उसका देखिए ministry of information and broadcasting में जो मिनिस्टर थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल तीन इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री यहाँ पर संभाले थे शुरू में, minister of information and broadcasting, उसके बाद minister of home affairs and state, उसके बाद डिप्टी प्राइम मिनिस्टर। तो एक क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं तो ध्यान रखिएगा। उसके देखिए मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस थे आर के शनमुखम शेट्टी, तो फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर थे आर के शनमुखम शेट्टी जी। उसके देखिए मिनिस्टर ऑफ लॉ तो बी आर अंबेडकर थे, मिनिस्टर ऑफ डिफेंस थे बलदेव सिंह, उसके देखिए minister of railway and transport थे जॉन मथाई। तो इस तरह से आपको मैं फर्स्ट फर्स्ट बता रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। Minister of railway and transport थे John Mathai, minister of defence थे Baldev Singh, minister of law थे बी आर अंबेडकर. उसका देखिए अदर मिनिस्ट्री और आपको ध्यान रखना है, मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, जो कि इस क्वेश्चन का आंसर था। Minister of food and agriculture थे Rajendra Prasad, minister of industries and supply थे Shyama Prasad Mukherjee, minister of labour Jagjivan Ram, minister of commerce Cubbe Razi Hormusji Bhabha. तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हैं। Minister of communication Rafi Ahmed Kidwai, minister of health थे Amrit Kaur, minister of works mine and power Narhar Vishnu Gadgil, minister of relief and rehabilitation K C Niyogi, minister of without portfolio. तो इस तरह से आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इस जो फर्स्ट कैबिनेट थे उससे क्वेश्चन तो बनते ही बनते हैं। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following sports या game is Smriti Mandhana associated. तो स्मृति मंधाना महिला क्रिकेटर हैं, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा। क्रिकेट से संबंधित है, महिला क्रिकेटर हैं, फीमेल क्रिकेटर हैं और इनसे क्वेश्चन आते हैं जिसे अदर नाम मैं बताता हूँ। तो झूलन गोस्वामी, मिताली राज, स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर, पूनम यादव, दीप्ति शर्मा, तो और अदर नाम जो है आप ध्यान रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है कि in which year did Lord Curzon order the partition of Bengal? तो पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था 1905 में। तो करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर आंसर ए होगा, A is the correct answer for this question. और एक दूसरे रूप में क्वेश्चन पूछा था कि पार्टीशन ऑफ बंगाल को किसने कराया था, तो लॉर्ड कर्जन इसका करेक्ट आंसर होगा। और कब करवाया था, तो 1905 में। क्वेश्चन है कि चेंचस जो शेड्यूल्ड ट्राइब है वो किस स्टेट में बिलोंग करती है? तो चेंचस जो अनुसूचित जो जाति है यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब है वो किस राज्य से बिलोंग करती है? तो दोस्तों वो बिलोंग करती है तेलंगाना से। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा। अब देखिए बल्कि तेलंगाना ही नहीं बल्कि इससे पहले आंध्र प्रदेश में था, तो आंध्र प्रदेश से भी एक जनजाति बिलोंग करती है, उड़ीसा से, कर्नाटक से। तो ध्यान रखिएगा बेसिकली चार स्टेट से एक ट्राइब जो चेंचस जो ट्राइब्स है शेड्यूल ट्राइब वो बिलोंग करती है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा और कर्नाटक से। क्वेश्चन है कि the period of the second five year plan in India was. तो देखिए पहले फाइव ईयर प्लान्स होते थे जिसमें कि डिफरेंट चीज को टारगेट किया जाता था कि किसी पे भुखमरी को, किसी पे कृषि को, किसी पे इंडस्ट्रीज को। तो इस तरह से जो प्लानिंग कमीशन था जिसके चेयरमैन हुआ करते थे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, लेकिन 2014 में इसको खत्म कर दिया गया और 1 जनवरी 2015 से नीति आयोग ला दिया गया, national institution for transforming India. तब से जो है 12 फाइव ईयर प्लान बने, यानी कि 2017 तक फाइव ईयर प्लान चले हैं। उसके बाद से फाइव ईयर प्लान इंडिया में खत्म हो चुका है। तो यहाँ पर फाइव ईयर प्लान से क्वेश्चन बनते हैं तो आपको एक एक करके याद रखना है। तो period of second five year plan था, आपको ध्यान रखना है 1956 से लेके 61 तक। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा, 1956 से लेके 1961 तक। अब देखिए जो फाइव ईयर प्लान का जो पीरियड था वो ध्यान रख लीजिए। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान 1951 से 56 तक, सेकंड फाइव ईयर प्लान 56 से लेके 61 तक, थर्ड फाइव ईयर प्लान 61 से 66 तक। तो तीन देखिए लगातार चला है, उसका तीन साल का यहाँ पर गैप रहा है जिसमें एक एक साल का प्लान आया था। फोर्थ फाइव ईयर प्लान 69 से 74, फिर देखिए 74 से यहाँ चला 79 तक, फिर देखिए एक साल का गैप 80 से 85, 85 से 90, फिर देखिए यहाँ पर दो साल का गैप, फिर 92 से 97 एट फाइव ईयर प्लान, 90 जो यहाँ, यहाँ पर नाइन फाइव ईयर प्लान था, नाइन नाइन्थ जो फाइव ईयर प्लान था 97 से 2000, इसके बाद लगातार चला है। टेंथ जो है 2002 से 7, इलेवन 2007 से 12 और ट्वेल्थ जो फाइनल फाइव ईयर प्लान चला है 2012 से लेकर 2017 तक। और इसमें देखिए अलग-अलग जो टारगेट किया जाता था सेक्टर को, तो उसको मैं अलग वीडियो में कवर करूंगा सेपरेट, ताकि आप उसको आसानी से याद रख सकते हैं, वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
क्वेश्चन है कि India is divided into how many earthquake zone, यानी कि सिस्मिक जोन में डिवाइड किया गया है इंडिया को। अभी मैं, मैं मैप भी दिखाऊंगा कि किस तरह से डिवाइड किया गया है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर फाइव है, तो यहाँ पर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। फाइव जो है सिस्मिक जोन में बांटा गया है। तो आपको सबसे पहले मैप में देखिए यहाँ पर, तो यह है सिस्मिक जोन में क्लासिफिकेशन। देखिए यहाँ पर पांच जोन है, लेकिन ये जो फर्स्ट जोन है उसमें जो है क्लासिफिकेशन थोड़ा नहीं किया गया है, लेकिन आंसर जो है पांच जोन होगा। कहीं कहीं आंसर आपको चार जोन दिखेगा, लेकिन मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से लिया है, पांच जो है सिस्मिक जोन में बांटा गया है। जिसमें कि देखिए जो ये आपको जो पूरा एकदम रेड में है वो सिस्मिक जोन फोर के अंतर्गत में आता है, या फिर फाइव कह सकते हैं। फाइव से अगर इसको बांटेंगे तो फाइव सिस्मिक जोन है, जिसमें कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा भूकंप की घटनाएं होती है, जैसे कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया हिमालय का क्षेत्र है और इधर आपको गुजरात का क्षेत्र है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। इसी तरह से यानी कि जो हाईएस्ट सिस्मिक एक्टिविटीज़ होगी वो सिस्मिक जोन फाइव में होगी, उसके फिर नीचे सिस्मिक एक्टिविटी कम होती रहेगी। क्वेश्चन है कि आपको बाइलाकुपे जो मोनेस्ट्री है, मठ है, जिसको नाम द्रोलिंग के नाम से भी जानते हैं, वो भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बाइलाकुपे जो मठ है, एक तरह से जो तिब्बत के लोग रहते हैं, जो तिब्बतियन हैं, वो नाम द्रोलिंग नाम से भी जाना जाता है। बाय बाइलाकुपे जो मोनेस्ट्री है वो भारत के किस राज्य में स्थित है? इस तरह से आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये है कर्नाटक में स्थित, तो कर्नाटक में स्थित है। और देखिए कर्नाटक में जो बाइलाकुपे हैं वो धर्मशाला में देखिए आपको पता होगा कि रहते हैं लोग, तिब्बत के लोग जो वहाँ से एग्जाइल होके आए थे, लेकिन अगर धर्मशाला के बाद अगर सबसे ज़्यादा रहते हैं तो वो है बाइलाकुपे में। तो बाइलाकुपे जो मठ है वो भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है और बेसिकली मैसूरू में स्थित है, मैसूरू में। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन 690 है कि who was the first Indian to join the Viceroy Executive Council. तो एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो वाइसराय के उसमें सबसे पहले इंडियन थे जो ज्वाइन किए थे वो थे आपको सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा को वाइसराय का जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल था उसमें ज्वाइन करने का अवसर मिला था और फर्स्ट इंडियन बने थे। तो देखिए द इंडियन काउंसिल एक्ट जो 1909 का था, ये 1909 का था, जिसको मार्ले मिंटो सुधार भी बोला जाता है, मार्ले मिंटो अधिनियम, जिसमें कि मिंटो थे वाइसराय थे, तो लॉर्ड मिंटो वाइसराय थे, उन्हें एम्पावर किया था कि governor general to nominate one Indian member to the executive council leading to the appointment of the Satyendra Prasad Sinha. यानी कि लॉर्ड मिंटो ने ऐसा प्रावधान लाया था कि एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एक इंडियन को भी यहाँ पर नॉमिनेट किया जाएगा। और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो आया था 1919 का, 1919 के जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी बोलते हैं, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम भी उसको बोलते हैं, जिसमें कि चेम्सफोर्ड थे वाइसराय और इन्होंने इसके जो एक मेंबर को नॉमिनेट किया जाता था उसके बाद इन्होंने तीन मेंबर को नॉमिनेट करना शुरू कर दिया। तो इस तरह से आपको इससे क्वेश्चन बन सकते हैं।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रखता हूं। आई होप आपको इस सीरीज बिल्कुल पसंद आ रही होगी, तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जितना शेयर कर सकते हैं कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सो थैंक यू गाइज, इस वीडियो में इतना ही।